नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने पाइल्स से, यानी कि बवासीर से? आपके बवासीर में दर्द रहता है, आपके बवासीर के मस्से बहुत बड़े हो गए हैं, फूल गए हैं और उनसे ब्लड भी आता है, या फिर आपके बादी वाले मस्से हैं। तो दोस्तों, आज मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ, इस नुस्खे से आपके पाइल्स यानी कि बवासीर, चाहे बादी वाले हों या फिर खूनी वाले हों, दोनों ही बवासीर आपके अच्छे हो जाएंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आपको जीवन में दोबारा बवासीर ना हो तो वीडियो पूरा देखना। इसके साथ मैं कुछ बातें मैं और बताऊंगी, तो आपको कभी भी जीवन में आपके बवासीर लौट के नहीं होगी। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को लेना subscribe. Subscribe करने वाले उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज आप उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ आल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो चलिए चलते हैं वीडियो को। और तो दोस्तों, हमें करना क्या है, सबसे पहले लेना है खीरा और इस खीरे को हम क्या करेंगे, धो लेंगे। यहाँ पे मैंने पानी से अच्छे से साफ कर लिया है ताकि इसकी धूल मिट्टी सब निकल जाए। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, खीरे को कर लेंगे पील, यानी कि इसका हम छिलका निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैं एक खीरा लूँगी और इसका मैं छिलका निकाल दूंगी। तो चलिए इसको हम छील लेंगे। दोस्तों, अब ये जो पाइल्स हो जाता है क्यों हो जाता है, क्योंकि आजकल का जो खाने पीने का सिस्टम है सारा बिगड़ चुका है। आजकल सभी लोग, बच्चे हों या फिर बड़े हों, सब बाहर का जंक फूड पसंद करते हैं, बाहर की मिर्च मसाले वाली चीज़ें पसंद करते हैं, मैदे की चीज़ें पसंद करते हैं, पैकेट बंद चीज़ें पसंद करते हैं और उनसे हो जाता है कब्ज। और जिससे कि कब्ज होता है, जब आपका मल साफ नहीं होता है, आपके कब्ज हो जाता है तो आपका पेट साफ नहीं होता है, तो फिर आपके बन जाता है बवासीर यानी कि पाइल्स। तो चलिए यहाँ पे मैंने इसका छिलका निकाल दिया है खीरे का और अब इसको मैं कर लूँगी ग्रेट। तो दोस्तों, आप जब इस नुस्खे को यूज करेंगे तो आपके पेट में कभी भी कब्ज नहीं बनेगा, जिससे कि आपका अगर मल टाइट आता होगा तो वो मल सही से आने लगेगा और आपके जो मल त्याग करने में दर्द होता है पाइल्स में, वो दर्द भी बिल्कुल नहीं होगा। पहले दिन से ही आपका दर्द गायब हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इस खीरे को ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। अब इस खीरे का हम निकाल लेंगे जूस। तो आप चाहें तो छन्नी से निकाल लें या फिर इसको इस तरीके से कोई कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, उससे आप, या फिर कोई रूमाल ले लीजिए, उससे निकाल लीजिए इसका जूस। तो हमें यहाँ लगभग एक गिलास जूस चाहिए। अगर आप के जो खीरा लें तो उसमें जूस कम निकले तो खीरा और थोड़ा ज़्यादा ले लें, आप पूरा एक गिलास जूस इसका लें। दोस्तों, खीरे के, खीरे के जूस में बहुत ज़्यादा क्या होता है, फाइबर।
और ये फाइबर आपके पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, आपके पाइल्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। एक तो आपके कब्ज नहीं बनेगा और दूसरा ये पाइल्स को सुखाने में तेज़ी से मदद करेगा। अब इसके बाद में ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसका जूस निकाल लिया है और ये जो बचा हुआ खीरा है, आप चाहें तो इसको दही में डाल करके खा सकते हैं, रायता बना करके। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ चीज़ें हमें मिलानी है इस जूस में। आप इस तरीके से जूस निकाल लें, ताज़ा जूस ही आपको लेना है। प्लीज़ आप लोग कमेंट मत करना कि, अ, जूस एक साथ बना करके फ्रिज में रख दें, नहीं, आपको ताज़ा निकालना है, ताज़ा पीना है। तो आप इस तरीके से जूस को निकालिएगा। और अब इस जूस में हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे आधा नींबू यानी कि लेमन। नींबू में होता है साइट्रिक एसिड, जो कि आपके बवासीर के मस्सों को सुखाएगा और उनको झाड़ेगा। उनका अगर, अगर एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपके बवासीर बहुत ज़्यादा फूले हुए हैं, मस्से फूले हुए हैं, तो आप घबराएं नहीं, उनमें से पहले ब्लड निकलेगा और उसके बाद में वो धीरे-धीरे सूख करके सही होंगे। ठीक है, तो आप इतना समझ लेना। अब इसमें मैंने आधा नींबू डाल दिया है, नींबू का जूस। अब इसके बाद में हम क्या डालेंगे इसमें, अब इसके बाद डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा काला नमक, ताकि आपके पेट में गैस ना बने। तो हमें थोड़ा सा काला नमक डालना है इसमें। और अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे आपस में। और लीजिए दोस्तों, ये नुस्खा आपका बनकर के बिल्कुल तैयार है। अब मैं आपको बता दूं कि इसको पिएंगे कैसे और कितने दिन पिएंगे। दोस्तों आप इसको जब ट्राई करेंगे ना, तो आपके जो बवासीर के मस्सों में अगर दर्द हो रहा होगा तो वो दर्द आपका पहले दिन से ही गायब हो जाएगा। इसको आप ज़रूर ट्राई करना, ये नुस्खा बहुत ज़्यादा काम का है और गजब का है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके जो ये जो नींबू के बीज हैं इनको आप निकाल देना। अब दोस्तों आपको इसको पीना कैसे है, इसे आप सुबह खाली पेट, सुबह जब उठेंगे तो खाली पेट एक गिलास जूस खीरे का इस तरीके से बना करके नींबू डाल करके और आप पी लीजिए सुबह सुबह खाली पेट। और इसी तरीके से शाम को छः बजे भी आप पी लीजिए, यानी कि जब दोपहर का आप खाना खाएंगे उसके ठीक पाँच घंटे बाद आप ये जूस एक गिलास शाम को बना करके पी लीजिए। खाना खाने के पहले, शाम का खाना खाने के पहले पी लीजिए और सुबह यानी कि फ्रेश होकर के सुबह पी लीजिए खाली पेट। तो इस तरीके से आप लगातार सुबह शाम सुबह शाम पंद्रह दिन तक पीजिएगा, आपकी बवासीर बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बवासीर या बादी वाली हो या फिर आपकी खूनी वाली हो, दोनों बवासीर सही हो जाएगी और मस्से सूख करके झड़ जाएंगे। तो दोस्तों ये हो गया नुस्खा। अब मैं आपको बता दूं, इसके साथ में आपको थोड़ा परहेज करना है, आपको बादी चीज़ें नहीं खानी है, जैसे कि बैगन, अरबी, राजमा, ये सारी उड़द की दाल, ये सारी चीज़ें आपको नहीं लेनी है। और इसके साथ साथ आपको मैदे वाली चीज़ें भी नहीं खानी है, यानी कि आपको अपने पेट में कब्ज को बिल्कुल नहीं होने देना है। वैसे तो आप ये जूस पियेंगे तो कब्ज बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन आप मैदे वाली चीज़ें बिल्कुल ना खाएं, आइसक्रीम वगैरह ना खाएं।
और आप बस इतना परहेज करना और आप ज़्यादा होटल वाली चीज़ें यानी कि बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले वाली सब्जियां ना खाएं। आप क्या करें, हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करें। बस दोस्तों, अगर आपने इतना कर लिया, मैं 200% आपसे बोल सकती हूँ कि आपकी बवासीर के मस्से और बवासीर जड़ से ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आप मेरे बताए अनुसार बिल्कुल ताज़ा जूस निकालें, ताज़ा जूस पिएं। तो चलिए दोस्तों, अब दीजिए इजाज़त। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों शेयर कर दीजिए, चैनल subscribe कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।